दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम को लिखने का एकदम से ज़बरदस्त तरीका बताने वाला हूं, ठीक है। आप इसको एकदम से चुटकियों में कैसे लिख सकते हैं वो चीज़ मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो स्क्रीन पर आपको चित्र दिखाई दे रहा होगा, तो आप क्या करिए, अपने बाएं हाथ के हाथ को लीजिए, ठीक है, और उसमें आप जैसे चित्र में दिखाई दे रहा है उसी तरह से आप उंगलियों को करिए, ठीक है। तो इसमें जो आपका अंगूठा होगा वो आपका क्या हो जाएगा, चालक के बल की दिशा को दर्शाएगा, ठीक है। अब इसके बाद से जो तर्जनी उंगली है, मतलब कि पहली उंगली, ठीक है, तो वो आपको क्या करेगा कि चुंबकीय फ्लक्स की दिशा को दर्शाएगा, ठीक है। और उसके बाद से जो थर्ड नंबर आपकी मध्यिका उंगली है वो आपके धारा की दिशा को दर्शाएगी। बस ये तीन चीज़ें आपको पता है तो एकदम से चुटकियों में लिख सकते हैं, ठीक है। बस यही चीज़ें तो हमें उसमें लिख देना है उसके डेफिनेशन में। देखिए कैसे लिखेंगे। अब देखिए इसके डेफिनेशन को लिखना कैसे है, ठीक है, लिखने का सही तरीका क्या है वो चीज़ हम समझ लेते हैं। तो इसमें देखिए आपको अगर जैसे एग्जाम में लिखना है तो आप क्या करिए कि हाथ का जो चित्र होता है वो अगर बना देते हैं तो वो आपको और भी बेहतर रहेगा, ठीक है। आपको पूरा पूरा नंबर मिलेगा। और जब भी ये आता है ये आपका पाँच नंबर या फिर चार नंबर के लिए ही पूछा जाता है ये वाला, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम लिखेंगे कि इस नियम के अनुसार, उसके बाद से फिर अपने बाएं हाथ के दो उंगलियों तथा अंगूठे को परस्पर नब्बे डिग्री पर फैलाया जाए, ठीक है। अपने बाएं हाथ के क्या करना है, उंगली को फैलाना है, ठीक है। और उसमें क्या है, अंगूठा और तर्जनी उंगली और मध्यिका, इन तीनों को हम क्या करेंगे, नब्बे डिग्री पर फैलाएंगे, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, तो अंगूठा चालक के बल की दिशा, जो कि अभी हमने बताया कि अंगूठा चालक के बल की दिशा, और जो पहली उंगली है, ठीक है, चित्र में आपको दिखाई दे रहा होगा, वो आपकी चुंबकीय फ्लक्स की दिशा को, और जो मध्यिका है आपका धारा की दिशा को प्रदर्शित करता है। बस ये इतना आसान तो है फ्लेमिंग का नियम, ठीक है। तो बस इस तरह से आपको लिख देना है और आपका पूरा पूरा नंबर मिल जाएगा, ठीक। और दोस्तों एक चीज़ और है कि इसमें कभी कभी इसी बेस पर एक क्वेश्चन पूछ देता है, ठीक है, कि फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम का प्रयोग कहाँ पर होता है, ठीक है। तो ये कि इसमें होता है, ये मोटर में इसका यूज होता है, ठीक है। फ्लेमिंग का जो नियम का प्रयोग होता है वो मोटर में होता है, ठीक है। और वही बात अगर जनरेटर में हो जाए तो जनरेटर में फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको कंफर्म कर लेना है, ठीक है। ये इस टाइप के क्वेश्चन हमेशा पूछ देते हैं। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। तो ये वीडियो आप लोग कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।